नमस्कार दोस्तों, मैं विष्णु शर्मा स्वागत करता हूं आप सभी का Rajasthan Exams By Mission Gyan. आज हम बात करने वाले हैं subject verb agreement. आज अपनी subject verb agreement की थर्ड क्लास है। पिछली दो क्लासेस में हमने बेसिक्स को कवर किया, साथ ही साथ एक रूल हमने पढ़ा पिछली क्लास में कि कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिनसे दो नाउन या प्रोनाउन को जोड़ा जा सकता है और वर्ब से पहले हम उनको subject के रूप में रखते हैं। लेकिन subject कौन सा वाला माना जाएगा, फर्स्ट वाला नाउन प्रोनाउन या सेकंड वाला नाउन प्रोनाउन? सोचो क्या पढ़ाया था कल। फर्स्ट वाला नाउन प्रोनाउन क्या माना जाएगा, subject, और फर्स्ट वाले नाउन या प्रोनाउन के अकॉर्डिंग ही हमें क्या लगानी है, वर्ब लगानी है सेंटेंस में। कल मैंने वो सारे शब्द आपको याद करवाने की कोशिश की थी। आज हम सबसे पहले उन शब्दों को रिपीट करेंगे और फिर क्लास की शुरुआत करेंगे। ठीक है, तो तैयार हो जाओ, स्टार्ट करें। कॉपी बंद कर लो अपनी सभी, है ना, टीपना नहीं है, बिना देखे उन सारे शब्दों को हम बोर्ड पर लिखेंगे। आप भी अपनी कॉपी बंद रखो और मेरे साथ बोलो और मेरे साथ लिखो अपनी कॉपी के पीछे वाले पेज पर। सबसे पहले वर्ड क्या था? एज वेल एज। याद आ गया? सबसे पहला वर्ड क्या था? As well as. As well as के बाद क्या था? विद। विद के बाद क्या था? अलोंग विद। याद आया? अलोंग विद के बाद क्या था? Together with. Along with के बाद क्या था? Together with. चार हो गए, as well as, with, along with, together with. As well as, with, along with, together with. ठीक है, पांचवा याद है सर हमें फटाफट से, and not. Very good, and not. And not के बाद बताओ क्या था, बोलो। लाइक। शर्माना नहीं है, वहां आप अकेले बैठे हैं, बोलने में शर्माने क्या आएगा, मन में बोलो, जोर से बोलो, घबराना नहीं है, शर्माना नहीं है। शर्मो शर्माओगे तो फिर कैसे हम इंग्लिश को सीखेंगे, कैसे नौकरी पाएंगे जल्दी से जल्दी, वो भी ऐसे नहीं दो पांच साल नहीं, एक वैकेंसी, एक एग्जाम, एक ही बार में सिलेक्शन। इसके लिए जितनी मेहनत हो, जितनी मेहनत पॉसिबल हो हम कर सकें, उतनी मेहनत हमें करनी है। और कट ऑफ से दस पांच नंबर पंद्रह नंबर एक्स्ट्रा ही लाने, ये हमारी कोशिश रहनी चाहिए। तो as well as, with, along with, together with, and not, like, और लाइक का उल्टा अनलाइक, लाइक का उल्टा अनलाइक। फिर क्या था बताओ जल्दी से, क्या था? इंक्लूडिंग। क्या था? इंक्लूडिंग। इंक्लूडिंग यानी किसी चीज को शामिल करते हुए। ऐसे ही क्या वर्ड था? एक्सक्लूडिंग। इंक्लूडिंग जैसा ही एक्सक्लूडिंग। एक्सक्लूडिंग मतलब किसी चीज को बाहर निकालते हुए, छोड़ते हुए, एक्सक्लूडिंग। फिर क्या वर्ड था? के अतिरिक्त को इंग्लिश में क्या बोलते हैं?
किसी चीज के अतिरिक्त को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? In addition to, in addition to. फिर अगला वर्ड क्या है? बिसाइड्स। अगला वर्ड क्या है? बिसाइड्स। बिसाइड्स मतलब ही के अतिरिक्त या किसी चीज के अलावा। ऐसे एक और वर्ड था ई एक्स से, बोलो क्या था? एक्सेप्ट। क्या वर्ड था? एक्सेप्ट। ठीक है, ये वर्ड क्लियर हो गया। और क्या था बताओ? एन से क्या था? नथिंग बट। एन से क्या था? नथिंग बट। एक और वर्ड मैं आपको याद करवाया था और वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, अभी तक पूछा नहीं गया है लेकिन पूछा जा सकता है, और वो वर्ड है अकम्पेनाइड बाय। अकम्पेनाइड बाय, इस वर्ड से क्वेश्चन पूछा नहीं गया है लेकिन क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगर हम बाहर के एग्जाम की, सेंट्रल लेवल की एग्जाम की बात करें, एसएससी बैंकिंग लेवल की एग्जाम की बात करें, तो अकम्पेनाइड बाय से सैकड़ों बार क्वेश्चन आ चुके, एंड नोट से भी सैकड़ों बार क्वेश्चन आ चुके, इन एडिशन टू भी बहुत अच्छा वर्ड है, इससे भी काफी बार क्वेश्चन वहां पर पूछे जाते हैं। मैंने आपको बताया था पिछली बार रीट में एज वेल एज से क्वेश्चन पूछा था, राजस्थान में एंड नोट से भी क्वेश्चन पूछा जा चुका, एज वेल एज से भी क्वेश्चन पूछा जा चुका, एंड नोट से भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो ये जो रूल हम पढ़ रहे हैं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। क्लियर हो गई बात, याद हो गई? अब एक क्वेश्चन है इसका सॉल्व कर लो तो, ठीक है। चलिए क्वेश्चन है आपके लिए, an old man, an old man accompanied by, accompanied by, accompanied by some, accompanied by some young boys, accompanied by some young boys dash recently, dash recently, recently मतलब हाल ही में, dash my house, my house. Now you will have four options to answer the given question. चार ऑप्शन मैं आपको दे रहा हूं, अब आपको आंसर देना है। चलिए पहला ऑप्शन आपके पास है हैज, और फिर नेक्स्ट वाले डैश में आप लगा सकते हैं ब्रोकन इनटू, ठीक है। अगला वाला ऑप्शन आपके पास है हैव, फिर आप लगा सकते हो ब्रोकन इनटू, ठीक है। फिर अगला ऑप्शन है इज, फिर कॉमा, फिर ब्रेकिंग इनटू, क्या ऑप्शन है? ब्रेकिंग इनटू। फिर है आपके पास, फिर आपके पास है आर, आर, फिर आगे ब्रेकिंग इनटू। चार ऑप्शन है। अब आप सोच रहे होगे ये ब्रेक इनटू क्या रामायण है सर, ये भी समझा दो, ये भी समझ लो। ब्रेक इनटू फर्स्ट फॉर्म है, ब्रेक इनटू क्या है? फर्स्ट फॉर्म है, और ब्रेक इनटू एक फ्रेजल वर्ब है। ब्रेक इनटू क्या है? एक फ्रेजल वर्ब है। इसका मतलब होता है इन्वेड करना। क्या करना? इन्वेड करना। अब आप बोलोगे सर हमें तो इन्वेड का मतलब भी नहीं पता है। तो एक चीज आपको याद रखनी है, ब्रेक के साथ में जब हम इनटू लगाते हैं, फ्रेजल वर्ब, इसलिए तो बोलते हैं फ्रेजल वर्ब, यानी शब्द समूह तो आपके पास है लेकिन उसमें वर्ब भी आपके पास है, यानी वर्ब प्लस प्रेपोजिशन मिलकर एक फ्रेजल वर्ब बनती है, जिसका मतलब कुछ नया निकलता है। जैसे ब्रेक का मतलब तो तोड़ना होता है, ब्रेक का मतलब तो क्या होता है? तोड़ना होता है, लेकिन ब्रेक के साथ में इनटू लगाते हैं इसका मतलब क्या हो जाता है? तोड़ना थोड़ी होता है, नहीं, ब्रेक इनटू मतलब इन्वेड करना। और इन्वेड करने का मतलब हिंदी में समझाना पड़ेगा आपको, तो हिंदी में इसका मतलब समझ लो, जबरदस्ती प्रवेश करना, जबरदस्ती प्रवेश करना या जबरदस्ती घुसना, जबरदस्ती प्रवेश करना या जबरदस्ती घुसना। तो क्या कहना चाहता है सामने वाला? वो ये कहना चाहता है कि भाई हाल ही में क्या हुआ है, एक बूढ़ा आदमी था और accompanied by some young boys, कुछ, कुछ जवान लड़कों के साथ या छोटे लड़कों के साथ मिलकर उसने क्या किया, मेरे घर में वो घुस गया। कौन घुसा? बूढ़ा आदमी घुसा या जवान लड़के घुसे? आप बोलोगे सर दोनों ही घुसे, दोनों घुसे। अब आपके पास क्या है? अपने पास दो सिंगुलर वर्ब है और दो प्लूरल वर्ब है। लेकिन हमने अभी अभी जस्ट पढ़ा है कि अकम्पेनाइड बाय भी इसी रूल के अंडर आता है, जिसमें दो नाउन और प्रोनाउन subject के रूप में वर्ब से पहले जोड़े जाते हैं, लेकिन फर्स्ट नाउन या प्रोनाउन ही, फर्स्ट subject ही आपका क्या होता है, subject होता है, जिसके अकॉर्डिंग क्या लगाते हैं हम, वर्ब लगाते हैं। ये बात क्लियर है अपनी, कल से ही क्लियर चल रही है, यानी पिछली वाली क्लास से ही क्लियर चल रही है। तो सबसे पहले हम फर्स्ट वाला subject ढूंढते हैं या फर्स्ट वाला नाउन प्रोनाउन ढूंढते हैं। फर्स्ट वाला नाउन प्रोनाउन क्या हो गया? एन ओल्ड मैन। और ये एन ओल्ड मैन क्या है बताओ, सिंगुलर है प्लूरल है? आप बताओ क्या है, सिंगुलर है, ठीक है। दूसरा वाला भी देख लेते हैं, दूसरा वाला कहाँ है, ये रहा, some young boys, some young boys, कुछ जवान लड़के। ये है हमारा सेकंड वाला subject, ये है हमारा सेकंड नंबर का subject, ये है प्लूरल, ये है प्लूरल। अगर इसकी हिंदी करेंगे तो क्या मतलब निकलेगा, ये एक बूढ़ा आदमी कुछ जवान लड़कों के साथ मिलकर हाल ही में मेरे घर में घुसे हैं, ऐसे नहीं बोल सकते, घुसा है, ऐसे बोलना पड़ेगा, ठीक है। चलिए, तो subject क्या हो गया अपना? सिंगुलर, तो प्लूरल, प्लूरल वर्ब को हम हटा देते हैं। कौन सी वर्ब को हटा देते हैं? प्लूरल वर्ब को हटा दें। प्लूरल कौन कौन सी है? हैव ब्रोकन इनटू और आर ब्रेकिंग इनटू। अब सर दो ऑप्शन बचे, दोनों ही सही हैं, दोनों ही सही हैं, दोनों का ही मीनिंग सही सही निकल रहा है, दोनों का प्रयोग किया जा सकता है। फिर सर एग्जाम में दो आंसर थोड़ी होंगे, आंसर तो एक ही होगा, बताओ कौन सा आंसर होगा। फिर हमें क्या ढूंढना पड़ेगा? जब ऐसा कंफ्यूजन हो जाए तो मैं आपको बार-बार यही कहता हूं हर क्लास में कि हमें कहीं ना कहीं टाइम वाला शब्द मिलेगा, कहीं ना कहीं कौन सा शब्द मिलेगा? टाइम वाला शब्द। अब रिसेंटली, रिसेंटली का मतलब क्या है? Present perfect tense. Recently का मतलब क्या है? Present perfect tense. तो हमें सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट जो टॉपिक है इसको सॉल्व करते समय किसका ध्यान रखना है? टाइम का भी ध्यान रखना है। क्यों? क्योंकि सामने वाले को ऐसा थोड़ी है कि साहब दस बीस बच्चे हैं या पांच हजार पोस्ट है तो पांच हजार बच्चों ने फॉर्म भरा है तो इजी इजी क्वेश्चन दे देगा, इजी ऑप्शन दे देगा, ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सामने वाले को क्या करना है? पंद्रह लाख बच्चे हैं कम से कम, पोस्ट मान लीजिए पच्चीस हजार ही है, रीट की पोस्ट पच्चीस हजार ही है, पच्चीस हजार पास करना है। तो सामने वाला क्या करेगा, इसी क्वेश्चन में ऐसा क्वेश्चन बनाएगा कि इतने जो ऊपर के सारे बच्चे हैं वो सारे फेल हो जाएं, या डबल भी पास करे तो पचास हजार ही पास हो। तो उसको इस क्वेश्चन को थोड़ा सा डिफिकल्ट बनाना पड़ेगा। डिफिकल्ट बनाने के लिए सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में ज्यादा से ज्यादा वो क्या कर सकता है, subject को ज्यादा बड़ा कर सकता है, मुख्य subject ढूंढने में दिक्कत हो जाए, या वर्ब में कहीं ना कहीं लोचा कंफ्यूजन दे सकता है। और वर्ब में कंफ्यूजन देने के लिए या तो वर्ब का यूसेज आपसे वो पता करवाना चाहेगा कि अलग-अलग टाइप की वर्ब दे देगा, उनका यूज आपको पता होना चाहिए, या फिर सामने वाला क्या दे देगा, आपको टाइम दे देगा। टाइम वाला वर्ड या टाइम वाला शब्द जो है वाक्य में डाल देगा, जिसको हम एडवर्ब कहते हैं, क्रिया विशेषण कहते हैं। तो यहां पर रिसेंटली डाल दिया। रिसेंटली डालते ही ये एक और जो सिंगुलर ऑप्शन था जो सही लग रहा था ये भी गलत हो गया, क्योंकि रिसेंटली के साथ में हम एज एम आर का प्रयोग नहीं कर सकते, हैज हैव का प्रयोग ही होगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, हैज ब्रोकन इनटू। क्या आंसर हो जाएगा, हैज ब्रोकन इनटू अपना आंसर हो जाएगा। इस तरीके के अच्छे लेवल की क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं एग्जाम। क्लियर हो गई बात। अब बढ़ते हैं हम हमारे रूल नंबर टू की तरफ। रूल नंबर टू की तरफ। Rule number two, rule number two क्या कहता है? कल मैं आपसे बात कर रहा था कि पिछली क्लास में हमने यही तो बात की थी कि ये जो रूल हमने पढ़ा रूल नंबर वन, इसी का कॉन्ट्रेरी एक और रूल है। इसमें हम फर्स्ट वाला नाउन प्रोनाउन subject मान रहे हैं, एक और रूल है जिसमें सेकंड वाला नाउन या प्रोनाउन क्या माना जाएगा, subject माना जाएगा। ठीक है, ऐसा भी तो हो सकता है। तो वो रूल कौन सा है? तो वापस वही लाइन लिखेंगे कि कुछ कंजंक्शंस, कुछ कंजंक्शंस, कुछ कंजंक्शंस दो नाउन या प्रोनाउन, कुछ कंजंक्शंस दो नाउन या प्रोनाउन को, को subject के रूप में, किसके रूप में? Subject के रूप में, कहां? वर्ब से पहले। कहां भाई? वर्ब से पहले। कुछ कंजंक्शंस ऐसे हैं जो दो नाउन प्रोनाउन को subject के रूप में वर्ब से पहले जोड़ते हैं। ये बात तो सर पिछले वाले रूल में भी थी, इसमें क्या अलग है? इसमें वही चीज है जो जस्ट मैंने आपसे डिस्कस करी कि वर्ब का प्रयोग, किसका प्रयोग? वर्ब का प्रयोग अब हम कौन से वाले नाउन प्रोनाउन के अकॉर्डिंग करेंगे? सेकंड वाले नाउन या प्रोनाउन के अनुसार होगा। वर्ब का प्रयोग सेकंड नाउन या प्रोनाउन के अनुसार होगा। वर्ब का प्रयोग किसके अनुसार होगा? सेकंड वाले नाउन या प्रोनाउन के अनुसार होगा। बात क्लियर हो गई? अब इजी हो गया। अब सर वो शब्द बता दो फटाफट से, वो शब्द कौन से हैं, उन शब्दों को भी याद करना है जैसे कल याद किया था। तो पहला शब्द है आपका आइदर के साथ क्या लगता है बेटा जी? जोड़े में और लगता है, आइदर और। आइदर और जैसा ही क्या है? नाइदर नॉर। आइदर और नाइदर नॉर। आइदर और का मतलब या तो ये वाला या ये वाला, मतलब दो यहां पर व्यक्ति रखे जाएंगे भाई, या तो राधा या मोहन, या तो राधा या मोहन। नाइदर नॉर के साथ दो व्यक्ति जोड़ेंगे तो ना तो राधा ना मोहन, नाइदर राधा नॉर मोहन, यानी ना तो राधा ना मोहन, यानी दोनों की ही बात नहीं होगी। इस तरह से नाइदर नॉर का प्रयोग किया जाता है। अकेला और भी वाक्य में दिया जा सकता है और अकेला नॉर भी वाक्य में दिया जा सकता है, आइदर और नाइदर नॉर। फिर आगे क्या है सर? फिर आगे है नॉट ओनली। नॉट ओनली जैसा ही क्या है? बट ऑल्सो। ये एक जोड़ा है, नॉट ओनली बट ऑल्सो। जैसे आइदर और एक पेयर है, ऐसे ही नॉट ओनली बट ऑल्सो भी क्या है? एक जोड़ा है, एक पेयर है। आइदर और नाइदर नॉर, अकेला और अकेला nor, not only but also. इसके अलावा एक और शब्द आपको याद करना पड़ेगा, ये है नन बट। जैसे नथिंग अपने आप में subject बन सकता है, ऐसे नन भी बन सकता है।
नन के साथ भी हम कुछ नहीं लगा सकते। नन मतलब कोई भी व्यक्ति नहीं या कोई एक भी व्यक्ति नहीं, नन बट। इस तरह से ये शब्द है आइदर और, नाइदर नॉर, अकेला और, अकेला nor, not only but also और नन बट, नन बट। इनसे जब हम दो नाउन या प्रोनाउन को subject के रूप में जोड़ेंगे तो क्या होगा? वर्ब का जब प्रयोग होगा तो कौन से वाले नाउन प्रोनाउन के अनुसार करना पड़ेगा? सेकंड वाले नाउन या प्रोनाउन के अनुसार करना पड़ेगा। चलिए एग्जाम्पल्स पर आ जाते हैं। अब आपसे क्वेश्चन पूछने वाली बात आ गई। अब आपने पढ़ लिया, अब क्वेश्चन का आंसर आप बता सकते हैं, बता सकते हैं ना? बिल्कुल सर बता सकते हैं, क्वेश्चन तो पूछो आप। चलिए एग्जाम्पल नंबर वन, इजी सा क्वेश्चन है। आइदर आई और you dash to be, either I or you dash to be blamed, to be blamed for the accident. Accident के लिए या तो मुझे या तुम्हें दोषी ठहराया जाना चाहिए। चार ऑप्शन है आपके पास, A B C D, A B C D. चार ऑप्शन दे दिया आपको। पहला ऑप्शन दे दिया मैंने आपको इज, दूसरा दे दिया मैंने आपको आर, तीसरा दे दिया मैंने आपको, तीसरा दे दिया मैंने आपको हैज बीन, और चौथा दे दिया मैंने आपको हैव बीन। चलिए बताओ जल्दी से क्या होगा, करो कोशिश, क्या होगा जल्दी से बताओ। आइदर आई और you dash to be blamed for the accident. Accident के लिए या तो मुझे या तुम्हें दोषी ठहराया जाना है। क्या होगा सोचो, क्या होना चाहिए? क्या आइदर और यहां है? ये रहा सर, आइदर और है, आइदर और यहां भी क्या मिल रहा है? आइदर और मिल रहा है। ठीक है, दो subject कौन कौन से हैं, दो नाउन प्रोनाउन कौन से हैं? ये है आपका फर्स्ट वाला आई और ये है आपका सेकंड वाला यू। तो subject कौन सा वाला मानेंगे? वर्ब का प्रयोग सेकंड नाउन या प्रोनाउन के अनुसार होगा। कौन से वाले नाउन प्रोनाउन के अनुसार होगा? सेकंड वाला नाउन प्रोनाउन। अब इस वाक्य में, इस सेंटेंस में सेकंड नाउन प्रोनाउन कौन सा है बताओ? सेकंड नाउन प्रोनाउन है यू। अब यू की बात करेंगे सर, you singular होता है, प्लूरल होता है? मैंने आपको सिखा दिया था सिंगुलर subject प्लूरल subject कौन कौन से होते हैं। तो ये कौन सा subject हो गया? ये हो गया प्लूरल subject.
प्लूरल subject हो गया, ठीक है सर। सिंगुलर वर्ब को तो हम कम से कम गलत कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं? तो यहां से इज को हटा देंगे और हैज बीन को हटा देंगे, ठीक है। अब सर आर भी बहुवचन है ना, have been भी बहुवचन। पहली बात तो हमें साफ साफ पता है कि हैज बीन हो या have been हो, हैज बीन हो या have been हो, इनका प्रयोग कब होता है? जब सेंटेंस के लास्ट में सिंस या फॉर के साथ में क्या दिया जाता है? टाइम दिया जाता है। पहली बात तो ये हो गई, तो सेंटेंस में कहीं भी सिंस फॉर के साथ टाइम नहीं है। दूसरी बात क्या है, यहां पर क्या लिखा है? टू बी लिखा है, टू बी, टू बी लिखा है, और यहां पर ऑलरेडी एक बीन अपने पास है, ऑलरेडी एक नॉन फाइनाइट वर्ब है, वहां भी नॉन फाइनाइट वर्ब है, तो दो नॉन फाइनाइट वर्ब एक साथ नहीं आ सकती। ये भी एक नियम है ग्रामर का, तो ये भी ऑप्शन यहां से गलत हो गया। क्लियर? तो आंसर क्या हो जाएगा अपना? आर। आइदर यू और आइदर आई और you are to be blamed, या तो तुम्हें या भैया तो मुझे या तुम्हें, are to be blamed दोषी ठहराया जाना चाहिए, किस बात के लिए? फॉर the accident, accident के लिए। ठीक है, बात क्लियर हो गई। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो की बात करते हैं। Not only, not only my friends, not only my friends but also, but also my parents, not only my friends but also my friends, but also my parents, sorry, not only my friends, ना केवल मेरे दोस्त बल्कि मेरे माता पिता भी, dash dash to travel by train, travel by train. ठीक है, क्वेश्चन मिल गया। अब आपको मैं चार ऑप्शन दे रहा हूं वापस, ए बी सी और डी। चार ऑप्शन है आपके पास, ए बी सी डी। पहला ऑप्शन दे दिया मैंने आपको लाइक्स, दूसरा ऑप्शन दे दिया मैंने आपको लाइक, तीसरा ऑप्शन दे दिया मैंने आपको हैज बीन लाइकिंग, ठीक है, और चौथा ऑप्शन मैंने आपको दे दिया have liked. देखो अच्छी अच्छी वर्ब वाले ऑप्शन मैंने आपको दिए हैं कि कंफ्यूजन ज्यादा से ज्यादा पैदा हो, ज्यादा से ज्यादा आपको जोर आए। जितना ज्यादा आपको जोर आएगा उतना ही आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और उतनी ही ज्यादा आपकी लर्निंग अच्छी होगी। ठीक है, चलिए बताओ। Not only my friends but also my parents dash to travel, ये है to, to travel by train. अब हमें क्या देखना है कि क्या सर जो अभी हमने रूल पढ़ा क्या वो अप्लाई हो रहा है? बिल्कुल अप्लाई हो रहा है। ये रहा not only but also. Verb का प्रयोग कौन से subject के अनुसार या कौन से नाउन प्रोनाउन के अनुसार करना है? सेकंड वाले नाउन प्रोनाउन के अनुसार करना है। सबसे पहले काम हमें क्या करना है? रूल अप्लाई करना है। Not only है, बिल्कुल है। क्या not only के साथ बट ऑल्सो है? बिल्कुल है, ये बात भी सही है। Not only my friends but also my parents. First subject कौन सा है? ये रहा। ये कौन सा subject हो गया आपका? फर्स्ट वाला subject हो गया। कौन सा subject हो गया? फर्स्ट वाला subject हो गया। My parents, ये आपका कौन सा वाला subject हो गया? ये आपका सेकंड वाला subject हो गया, यानी सेकंड वाला नाउन या प्रोनाउन हो गया। तो not only but also से जब दो नाउन प्रोनाउन को वर्ब से पहले subject के रूप में जोड़ा जाता हो या रखा जा रहा हो, तो हमें वर्ब का जो प्रयोग करना है कौन से नाउन प्रोनाउन के अनुसार करना है? सेकंड वाले नाउन या प्रोनाउन के अनुसार करना है। ठीक है, second noun pronoun my parents है। पहले भी बात हुई थी अपनी कि my parents जो है ये क्या है? सिंगुलर है, प्लूरल है? सर ये तो बहुवचन होते हैं, माता पिता एक थोड़ी होते हैं, माता और पिता दो व्यक्ति हैं, बहुवचन है। बहुवचन है तो एक वचन को गायब कर देंगे अपन। किसको गायब कर देंगे? एक वचन। एक वचन हैज बीन लाइकिंग, अभी मैंने समझाया था आपको। हैज बीन have been का प्रयोग हम कब करेंगे? जब सिंस फॉर के साथ टाइम मिलेगा, यहाँ नहीं है तो ये वैसे भी गायब ही होना था। वैसे हैज एक वचन है तो वैसे भी गायब कर लिया। सर have liked है, क्या लिखा हुआ है? Have liked, यानी परफेक्ट है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। परफेक्ट टेंस की एडवर्ब हमें नहीं मिली, परफेक्ट टेंस की एडवर्ब होनी चाहिए, तब हम परफेक्ट टेंस को काम में लेंगे। और यहां पर बात हो रही है कि ना केवल मेरे दोस्त बल्कि मेरे माता पिता को भी क्या है, पसंद है ट्रेन से यात्रा करना। तो ये तो बात हो रही है पसंद और नापसंद की, कि हमें क्या चीज पसंद है, क्या चीज नहीं पसंद है, क्या हमारी आदतें हैं, क्या हमारे डेली रूटीन्स हैं, कौन सी चीज हमें अच्छी लगती है, कौन सी चीज हमें बुरी लगती है, कौन से काम हम करते हैं, कौन से काम हम नहीं करते हैं। ये सारी जो चीजें मैं बोल रहा हूँ, ये सारी चीजें हमारे दैनिक जीवन से रिलेटेड है, रोजाना वाली लाइफ से रिलेटेड है।
तो ऐसे वाक्य हमेशा प्रेजेंट सिंपल टेंस में बनाए जाते हैं, जिसमें हमारी पसंद नापसंद, अच्छा बुरा, हमारी आदतें, हमारे रूटीन्स, डेली लाइफ वाले चीजें, एक्शंस आ जाते हैं। तो प्रेजेंट सिंपल टेंस का वाक्य होना चाहिए वैसे तो, है ना। और परफेक्ट टेंस की एडवर्ब है भी नहीं कहीं, <clears throat> ना रिसेंटली है, ना ऑलरेडी है, ना यट है, ना सो फार है, ना टिल नाउ है, ऐसी कोई भी एडवर्ब नहीं है। तो परफेक्ट टेंस कैसे लगा दे सर? तो परफेक्ट टेंस भी गायब हो गया। <clears throat> हैव लाइक्ड भी क्या हो गया? गायब हो गया। ठीक है, आगे बात करते हैं। फिर हो गया लाइक्स और लाइक। वापस बात करेंगे बेसिक की। वैसे ये जो चीज है पहले डिस्कस हो चुकी है अपनी, लेकिन फिर भी दोबारा डिस्कस कर लेता हूं। लाइक वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में जब हम S, E S, I E S लगा देते हैं तो वह फर्स्ट फॉर्म यानी base form of the verb जो है वह सिंगुलर रूप में आ जाती है या सिंगुलर रूप में काम में ली जाती है। राम गोज टू स्कूल वाली बात हो गई, ये तो सर बचपन से ही पढ़ रहे हैं हम, राम गोज टू स्कूल, ठीक है। और लाइक क्या है? वी वन यानी बेस फॉर्म है। कौन सी फॉर्म है? बेस फॉर्म है। और बेस फॉर्म यानी जिस रूप में वर्ब पैदा हुई थी वो है, और जिस रूप में वर्ब पैदा हुई है वो रूप कैसा है? प्लूरल है। वो रूप कैसा है? प्लूरल है। क्या हमें प्लूरल ही चाहिए? बिल्कुल। सेकंड subject माय पेरेंट्स क्या है? प्लूरल है। तो क्या होना चाहिए यहां पर? लाइक होना चाहिए। तो ये लीजिए, हमने क्या लगा दिया? लाइक लगा दिया। क्या लगा दिया? लाइक लगा दिया। क्लियर हो गई बात? ठीक है। तो क्या मतलब निकला इसका? भाई ना केवल मेरे दोस्तों को बल्कि मेरे माता पिता को भी पसंद है टू ट्रेवल, यात्रा करना, बाय ट्रेन, ट्रेन से, ट्रेन के द्वारा नहीं, ट्रेन से। जब हम ट्रेन से यात्रा कर रहे हैं तो by train, by bus, by air, इस तरह के जो प्रेपोजिशन है यूज करते हैं। लेकिन जब हम ट्रेन के अंदर हैं, आपसे पूछ ले भाई कहाँ है, भाई कहाँ है तू, तो आप ये नहीं बोल सकते कि मैं ट्रेन में हूं, आपको बोलना पड़ेगा मैं ट्रेन पर हूं। जनरली हम यही बोलते हैं ट्रेन में हूं, ये तो हिंदी बता रहा हूं मैं, वैसे ऐसे हिंदी से हम जज नहीं कर सकते। क्या बोलना पड़ता है हमें? इन ट्रेन नहीं बोलना है, I am in the train नहीं बोल सकते। क्या बोलना पड़ेगा? I am on the train, I am on the train, कि मैं ट्रेन पर हूं, बस में हूं। क्यों? क्योंकि उस टाइम वो ट्रेन या बस ट्रेवल कर रही होती है।
है ना, गतिमान होती है यानी चलती रहती है। इस तरह की चीजें। आप घर आ गए, है ना, घर आ गए और रास्ते में आपका मोबाइल गिर गया या पर्स गिर गया, तो आप क्या बोलेंगे? On the way, I lost my mobile on the way to home. घर जो रास्ता आ रहा है ना, उस रास्ते पर मेरा मोबाइल कहीं खो गया। ट्रेन में खो गया, बस में खो गया, तब भी आपको ऑन ही लगाना है, तब भी आपको क्या लगाना है? ऑन ही लगाना है। I lost my mobile on the train, I lost my mobile on the bus. In the bus नहीं बोलना है। चलो ये तो अलग ही बात होगी, ये तो बीट अराउंड द बुश वाली बात होगी कि अवॉइडिंग द मेन टॉपिक, मैं मेन टॉपिक अवॉइड करके आपको प्रेपोजिशन सिखाने लग गया था। इसको बोलते हैं बीट अबाउट द बुश या बीट अराउंड द बुश। झाड़ी के चारों तरफ लठ मारना, जबकि सांप तो झाड़ी के अंदर है, उसको मारना चाहिए। चारों तरफ मार रहे हैं, इसका मतलब है आप सांप को मारना नहीं चाहते, है ना। तो ये तो बीच में कोई बात आ गई ट्रेन की, तो मैंने आपको दो चार प्रेपोजिशन सिखा दिए। इस तरह की चीजें चलती रहती है। ये बात क्लियर हो गई। चलिए अगला एक और एग्जाम्पल आपको दे देते हैं। इस बार आपको करना है, टाइम मिल जाएगा आपको 10-20 सेकंड का। Neither she, neither she nor her friends, neither she nor her friends, nor her friends bananas. इस क्वेश्चन से क्या होगा, आपकी अच्छी एक प्रैक्टिस से हो जाएगी और ये पता भी चल जाएगा कि हमें कितनी वर्ब समझ में आई है। पहला ऑप्शन आपका लव, दूसरा ऑप्शन आपका लव्स, तीसरा ऑप्शन आपका वापस हैज बीन लविंग और वापस ऑप्शन आपका हैव लव्ड। चार ऑप्शन है वापस आपके पास। Neither she nor her friends, ना तो उस लड़की को ना उसके दोस्तों को पसंद है बनानास खाना, केले खाना। ठीक है, केले की बात हो रही है, बनानास की बात हो रही है। ठीक है, अब बताओ 10 सेकंड आपके पास, आपको टाइम दे देता हूं मैं, एक तरफ खड़ा हो जाता हूं। 10-5 सेकंड आराम से सोचो, आप अच्छे से सोचो, फिर जवाब देना। आपको आना जरूरी है। टीचर के पढ़ाने का जो गोल है, जो ऑब्जेक्टिव है, वो क्या होता है? To make the students learn what he is teaching. बच्चों को सिखाना जो टीचर पढ़ा रहा है या जो टीचर सिखाना चाहता है वो बच्चे सीख जाएं, यही टीचर का ऑब्जेक्टिव होता है, गोल होता है लेसन प्लानिंग करते समय। ठीक बात है, ये चीज आपको आनी भी चाहिए क्योंकि हमारे रीट में मेथड्स वगैरह भी हैं, तो हर चीज पर आपको थोड़ा सा अलग तरीके से सोचना है। ठीक है, Neither she nor her friends dash to eat bananas. चलिए ऑप्शन गलत करते हैं, उससे पहले हम subject ढूंढते हैं। नाइदर, नाइदर के साथ क्या मिल गया? नॉर मिल गया। नाइदर के साथ क्या मिल गया? नॉर मिल गया। ठीक है sir. Neither she nor her friends, first वाला subject कौन सा है अपना? शी है, सी हो गया फर्स्ट वाला subject. Her friends, her friends हो गया सेकंड नंबर वाला subject. कौन सा वाला subject हो गया? सेकंड नंबर वाला subject हो गया। ठीक है, कौन सा वाला subject चाहिए आपको? नॉट ओनली बट ऑल्सो का रूल चल रहा है, नाइदर नॉर का रूल चल रहा है, आइदर और का चल रहा है, तो कौन सा वाला subject मानेंगे? सेकंड वाला subject मानेंगे, उसी के अकॉर्डिंग वर्ब लगानी है। तो सेकंड वाला subject हर फ्रेंड्स, बताओ सिंगुलर है प्लूरल है? सर ये तो प्लूरल है, फ्रेंड में क्या लगा हुआ है? एस लगा हुआ है। ये बात भी क्लियर हो गई। अब बात करेंगे love, loves, has been loving और हैव लव्ड। चलिए पहले हम प्लूरल है तो सिंगुलर को तो काट दें। सबसे पहले सिंगुलर में क्या कटेगा? हैज बीन लविंग को काट दिया, ये सबसे इजी दिख रहा है आपको, हैज है। अब मुझे बताओ लव और लव्स में सिंगुलर कौन सा है? डायरेक्ट लिख दूं क्या? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, बेस फॉर्म, पैदाइशी कैसी होती है? प्लूरल होती है, पैदाइशी प्लूरल। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में S, E S, I E S है तो वह कैसी दिखाई देगी, किस रूप में काम में ली जाएगी? सिंगुलर रूप में काम में ली जाएगी। ठीक है सर। हैव लव्ड प्लूरल है, लेकिन कौन सा टेंस है? परफेक्ट। क्या कहीं भी परफेक्ट टेंस का नाम दिख रहा है आपको? नहीं। ये तो साधारण सी बात हो रही है, किसी को बनाना खाना पसंद होता है, किसी को एप्पल खाना पसंद होता है, किसी को मौसमी खाना पसंद होता है, किसी को ऑरेंज खाना पसंद होता है, किसी को अनार खाना पसंद होता है, किसी को अमरूद खाना पसंद होता है। ये क्या है? उनकी पसंद और नापसंद वाली बात है, जो हमेशा बताओ कौन से टेंस के लिए बोला था मैंने, ऐसे वाक्य कौन से टेंस में काम आते हैं, जल्दी बताओ, सोचो मन में, जल्दी खुद से आंसर दो, बताओ कौन से टेंस में काम आते हैं। खुद की पसंद नापसंद, डेली रूटीन, अच्छी लगे आपको कोई चीज, बुरी लगती हो आपको कोई चीज, आपको कोई काम करना अच्छा लगता हो, कोई काम करना बुरा लगता हो, ये सारी चीजें बताओ कौन से टेंस में वाक्य बनाओगे इन सारी चीजों को लेकर। याद आ गया? प्रेजेंट सिंपल टेंस में। कौन से टेंस में? प्रेजेंट सिंपल टेंस में ये वाक्य बनते हैं। ठीक है, तो बताओ क्या आएगा। अब अपने पास हैव लव्ड भी ऑप्शन गलत हो गया, माय फ्रेंड्स प्लूरल है तो ये भी गलत हो गया, तो आंसर क्या हो जाएगा अपना? लव आपका आंसर हो जाएगा। क्या आंसर हो जाएगा आपका? लव आपका आंसर हो जाएगा। बात क्लियर हो गई?
ठीक है, समझ में आ गई बात। चलिए अब क्या हो सकता है, एरर वाले क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा सकते हैं कि इनमें से कौन सा वाक्य सही है, इनमें से कौन सा वाक्य गलत है, ऐसा क्वेश्चन भी हमसे पूछा जा सकता है। बिल्कुल पूछ सकते हैं, पूछा जा सकता है और पूछा गया है। तो एक क्वेश्चन आपके लिए एरर वाला लिख देता हूं। कौन सा वाला? एरर वाला लिख देता हूं। None but, none but, none but the teachers, none but the teachers wants, wants to do, to do a seminar या प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट लिख देते हैं क्योंकि सेमिनार को तो हमें क्या करना पड़ता है, कंडक्ट करना पड़ता है, ऑर्गेनाइज करना पड़ता है। तो क्या लिख देंगे हम, प्रोजेक्ट लिख देंगे। प्रोजेक्ट को किया जा सकता है। A project on science, science. मान लीजिए सेंटेंस में कोई एरर ही नहीं है, कोई गलती ही नहीं है, तो आपका आंसर क्या होना चाहिए, डी। इस तरह के क्वेश्चन भी हमसे पूछे जा सकते हैं। मान लीजिए ये तो मैंने एरर वाले पार्ट में लिख दिया, चलो ए बी सी डी में लिख दिया है ना, ये डायरेक्टली भी दिया जा सकता है। इसी वाक्य के चार प्रकार से वाक्य बनाकर आपको दिए जा सकते हैं। Which of the following sentences is true और not true. ये not true वाले ज्यादा पूछे जाते हैं, इनमें और दिक्कत हो जाती है। ट्रू वाला तो फिर भी आदमी ढूंढ लेता है, not true वाले में थोड़ी दिक्कत आ जाती है। एरर वाला ढूंढो, यहां दिक्कत हो जाती है। तो हमें हर वो पॉसिबल तरीका, हर वो पॉसिबल मेथड क्वेश्चन सॉल्व करने का अपनाना है जिससे हमारा क्वेश्चन सही हो सके, हमारी लर्निंग अच्छी हो और एग्जाम में हमारे मार्क्स ज्यादा आए कट ऑफ से। ज्यादा मतलब कट ऑफ से ज्यादा, पड़ोसी से ज्यादा नहीं, दोस्तों से ज्यादा नहीं, किससे ज्यादा, कट ऑफ से ज्यादा आना, आना चाहिए, ताकि एक ही एग्जाम में एक ही बार फॉर्म भरकर एक ही बार की मेहनत में सीधा नौकरी, ठीक है, सीधा दो साल प्रोबेशन काटना है, उसके बाद फुल सैलरी, फिर जिंदगी बढ़िया हो जाएगी, फ्यूचर अच्छा हो जाएगा। बताओ क्या होगा, none but the teachers dash wants to do a project on science. क्या नन बट था अपने रूल में? नन बट था क्या अपने रूल में? ये रहा नन बट। मैंने बताया था नन खुद क्या होता है, अपने आप में एक subject है, तो नन को तो एक खुद subject मान लो अपने आप, नन तो एक खुद subject है, बट यानी लेकिन नहीं, केवल। दूसरा subject क्या है? टीचर्स है, ये है नंबर टू। टीचर्स क्या है बताओ? यहाँ पर प्लूरल है। आगे वर्ब देखो, वर्ब वांट है, वांट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस लगा हुआ है, एस हटाना पड़ेगा। अब वहां पर पेपर में हटाना थोड़ी है, आपको तो बताना है कहाँ गलती है, तो कौन से वाले पार्ट में गलती है? Answer B, answer B, answer B. क्या होना चाहिए था? Want should be used, want को यूज किया जाना चाहिए। मस्ट बी यूज्ड भी हम यहाँ कर सकते हैं, बिल्कुल जरूरत है, है ना, तो हम मस्ट को भी यहाँ पर यूज कर सकते हैं, शुड को भी यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके की चीज है जो हमने डिस्कस की है रूल नंबर वन में। किसमें? रूल नंबर वन में, रूल नंबर टू में, सॉरी। अब बात करेंगे हम रूल नंबर थ्री की। किसकी बात करेंगे? रूल नंबर थ्री की बात करेंगे। रूल नंबर थ्री में मैं आपको कोई एक नई चीज सिखाने वाला हूं, है ना, जिसका आपने सोचा भी नहीं होगा वो चीज सिखाने वाला हूं। देखो एक चीज है नीड नॉट। क्या है? नीड नॉट, ठीक है। एक डायग्राम सा बना लेते हैं, अच्छे से समझ में आ जाएगा। मॉडल्स आपने सुना है, ठीक। मॉडल्स हैं अपने पास दो, एक है अपने पास नीड नॉट, ठीक है, एक है अपने पास डेयर नॉट। दोनों क्या है? मॉडल्स हैं। और हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि मॉडल्स के साथ में <clears throat> वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं। क्या लगाते हैं? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं। ठीक बात है, क्लियर। चलिए, क्या दिक्कत है सर, ये तो बहुत इजी हो गया। अच्छा, कई बार क्या हो जाता है, कई बार ये हो जाता है कि हमें यहां पर टू लगाकर दे दिया जाता है, जो कि गलत है। पहली गलती जो हमें देगा सामने वाला फेल करने के लिए। दूसरी गलती हम क्या समझ लेते हैं यार, नीड, नीड तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है, डेयर ये भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, साहस करना। तो हमें यहाँ पर क्या लगा मिल जाता है? एस लगा मिल जाता है। क्या लगा मिल जाता है? एस लगा मिल जाता है। दो एरर तो ये हो गए हैं। चलिए अब इनको हम कन्वर्ट करते हैं मेन वर्ब में। किसमें कन्वर्ट करते हैं? मेन वर्ब में। किसमें कन्वर्ट करते हैं? मेन वर्ब में, ठीक है। तो मेन वर्ब में नीड और डेयर का यूज कैसे करना है, देखो कैसे कैसे हो सकता है। नीड वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, आवश्यकता होना, यानी बेस फॉर्म। फिर नीड में लगा दिया एस, सिंगुलर फॉर्म हो गई नीड्स, सिंगुलर subject होगा तो नीड्स आ जाएगा। नेगेटिव बनाना है तो do not need, Does not, does not need, ये भी हम लगा सकते हैं। ठीक है सर, ये बात समझ में आ गई। कोई अगली बात, नेक्स्ट, मान लीजिए डेयर है, तो अगर डेयर को मेन वर्ब के रूप में हम काम में लेंगे तो इस तरह से आएगा वाक्य में, ध्यान रखेंगे। जब मॉडल के रूप में काम में लेंगे तो इस तरह से काम में लेंगे। डेयर, फिर डेयर्स, फिर डू नॉट डेयर, फिर ऐसे ही does not dare, does not dare. ये हो गए दो तरीके, ये हो गए दो तरीके। मान लीजिए नीड की थर्ड फॉर्म आपसे पूछ ले, तो नीड वर्ब है, नीड की सेकंड फॉर्म नीडेड और थर्ड फॉर्म भी नीडेड होती है, ये भी आपको ध्यान रखना है। दूसरी बात, सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, नीड और डेयर में जब ये मेन वर्ब के रूप में होंगे तो इनके बाद, इनके बाद, किसके बाद, नीड और डेयर के बाद, अगर ये मेन वर्ब है, नीड और डेयर के बाद, नीड और डेयर के बाद इन्फिनेटिव काम में लेते हैं। टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, जिसको हम क्या बोलते हैं, इन्फिनेटिव बोलते हैं। टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म काम में लेते हैं, काम में लेते हैं। टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म काम में लेते हैं। ये दो चीजें हैं जिनका हमें ध्यान रखना है, ठीक है। Need, needs, do not need, does not need, did not need भी हो सकता है। Dare, dares, do not dare, does not dare, did not dare भी हो सकता है। नीड, नीडेड, नीडेड, ऐसे डेयर की फॉर्म चलती है, ऐसे नीड की चलती है, ठीक है। इनके बाद हमें क्या लगाना पड़ता है, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाना पड़ता है। अगर आगे कोई वर्ब है, कोई काम बताना है, नाउन भी आ सकता है, वर्ब भी आ सकती है। वर्ब आएगी तो क्या लगाएंगे, टू। लेकिन मॉडल जब है, जब नीड के आगे नॉट और डेयर के आगे नॉट लिखा हो, नीड के आगे नॉट और डेयर के आगे नॉट लगा हो, तब ये मॉडल्स हैं, इनके साथ एस नहीं लग सकता। क्या कभी कैन के साथ एस लगा देखा है? कैंस होता है क्या कभी? मस्ट होता है क्या? मस्ट में एस लगा दे, मस ऐसा हो जाएगा। शुड्स होता है कभी? नहीं होता है। तो एस क्यों लगाएंगे? क्योंकि हमें कभी-कभी कंफ्यूजन हो जाता है, यार नीड तो वर्ब होती है, ये हमें पता है हमारे अंदर से, नीड वर्ब भी होती है, तो हमें यहाँ दिक्कत हो जाती है। और टू भी लगाकर सामने वाला दे देता है तो भी हमें कंफ्यूजन हो जाता है। ठीक है बात। चलिए एग्जाम्पल्स ले लेते हैं, एग्जाम्पल्स ले लेते हैं, ठीक है। एक, दो, तीन, चार, आप भी प्रैक्टिस करना, ठीक है। जैसे क्वेश्चन आ गया, शी, शी डेयर्स नॉट, तो अच्छा लगता है यार, शी है, डेयर में एस लग गया यार, ठीक है। तो she dares not to swim in cold water, कि ठंडे पानी में तैरने का वो लड़की साहस नहीं करती है। कितना अच्छा लग रहा है देखने में, बड़ा अच्छा लग रहा है। He does not need, he does not need, he does not need study English, उसको इंग्लिश पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। इसमें भी कुछ ना कुछ गलती है जो आपको ढूंढनी है। Rahul, Rahul need not, Rahul need not to go to school today, आज राहुल को स्कूल जाने की जरूरत नहीं है। इसी का दूसरा तरीका जिसमें भी गलती आपको मिल सकती है, Rahul, Rahul does not need go to school today. ये चार प्रकार की गलतियां हमें एग्जाम में दिखाई दे सकती हैं, जिनको हमें सही करना है और एरर ढूंढना है। यहां क्या है, डेयर के साथ नॉट लगा हुआ है, यानी डेयर not सही है, एस गलत है। मॉडल है ये, मॉडल के साथ में वर्ब की कौन सी फॉर्म आती है, फर्स्ट फॉर्म, इससे पहले टू गलत है। दो गलतियां ध्यान रखेंगे। ही के साथ सिंगुलर है, डज not बिल्कुल ठीक है, नीड भी ठीक है, ये हो गई डज नॉट हेल्पिंग वर्ब और नीड वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, लेकिन आगे स्टडी भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दे दी, तो इसके पहले हमें क्या लगाना पड़ेगा, टू लगाना पड़ेगा, ये भी दिक्कत है। राहुल नीड नॉट, ये तो मॉडल सही है सर, लेकिन आगे क्या लगा दिया, to. Rahul need not go, ऐसे बोलना है। राहुल डज नॉट बिल्कुल ठीक है, नीड बिल्कुल ठीक है, नीड और गो दो दो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो गई, इससे पहले क्या लगाना पड़ेगा, टू लगाना पड़ेगा, और ये बिल्कुल सही हो जाएगा। इस तरीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एग्जाम में मिलते हैं और हम कंफ्यूज हो जाते हैं, वहां वैसे ही माइंडसेट गड़बड़ाया रहता है, है ना, वैसे टेंशन रहती है कि यार इतनी कट ऑफ जाएगी, इतने क्वेश्चन सही करना है, ये करना है, वो करना है, और ऐसे क्वेश्चन दे दे एग्जामिनर तो और हालत खराब हो जाती है। तो ऐसे क्वेश्चंस की हमें पहले से ही प्रैक्टिस करनी है, चाहे हम रीट की तैयारी करें या फर्स्ट ग्रेड की करें या सेकंड ग्रेड की करें, हमें ग्रामर जब भी करनी है तो हर लेवल के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, केवल REET first grade second grade नहीं, हमें एसएससी वाले क्वेश्चन भी सॉल्व करने चाहिए, एलडीसी में आए हुए क्वेश्चन भी सॉल्व करने चाहिए, हर एग्जाम के क्वेश्चन सॉल्व करने चाहिए, ताकि वो टॉपिक पूरा हमारा कवर हो जाए, पूरा टॉपिक सही हो जाए, कोई से भी लेवल का क्वेश्चन बने हम आसानी से सॉल्व कर दें। ठीक है, इसी तरीके से सीखने के लिए, अच्छे तरीके से पढ़ने के लिए, मेहनत करने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। मैं विष्णु शर्मा और मिशन ज्ञान हमेशा आपके साथ है। इतनी अच्छी पहल कर रखी है, रीट आपको पढ़ाया जा रहा है, शानदार तरीके से पढ़ाया जा रहा है आपको। ठीक है, तो आपका सपोर्ट और प्यार बनाए रखें। Thank you so much.